हेलो गाइस, तो कैसे आप सभी लोग, स्वागत है आप सब लोगों का अपने यूट्यूब चैनल पे। मेरा नाम है धर्मेंद्र और आज हम लोग एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के ऊपर डिस्कशन करने वाले हैं। तो टॉपिक ये है कि ये कैसे Decide होता है कि गर्भ में जो है लड़का पैदा होगा या लड़की। तो बने रहिए वीडियो के अंत तक। तो पहले ये जान लीजिए कि जो मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होता है वो टेस्टिस होता है और जो फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होता है वो ओवरी होती है। और जो फीमेल गैमेट होता है वो एग होता है, यानी कि जिसको हम ओवम भी बोलते हैं, और जो मेल गैमेट होता है वो स्पर्म होता है। अब हमें पता है कि जो मेल होता है ना, उसके अंदर जो सेक्स क्रोमोसोम होता है वो एक्स वाई होता है, और जो फीमेल होती है ना उसके अंदर जो सेक्स क्रोमोसोम होता है वो एक्स एक्स होता है। लेकिन जब गैमेट फॉर्मेशन होती है, जब गैमेट बनते हैं, तो हर गैमेट जो है एक सिंगल सेट ऑफ क्रोमोसोम को कैरी करता है। यानी अगर एक नॉर्मल सेल में 46 नंबर ऑफ क्रोमोसोम पाए जाते हैं, तो जब गैमेट फॉर्मेशन होती है, जब गैमेट बनता है, तो उसमें जो है क्रोमोसोम का जो नंबर होता है ना वो आधा हो जाता है। यानी अगर मेल की अगर मैं बात करूं तो जब गैमेट फॉर्मेशन होती है तो जो स्पर्म होता है, जो एक स्पर्म होता है ना, वो किसी एक क्रोमोसोम को कैरी करता है, या तो वो एक्स हो सकता है या तो वाई हो सकता है। वैसे अगर मैं फीमेल की बात करूं तो उसमें भी सेम ही केस होता है, लेकिन डिफरेंस ये है कि फीमेल में जो है ना दोनों के दोनों क्रोमोसोम सेम होते हैं, एक्स एक्स क्रोमोसोम होता है। तो इसलिए फ्यूचर में जितने भी एग बनने वाले होते हैं, जितना भी ओवम आगे बनेंगे, तो दिखती सी बात है कि उन सभी के पास जो है एक्स क्रोमोसोम ही होगा। तो अब सिंपल सी बात है कि जो नॉर्मल ह्यूमन होता है ना, वो एक बार में जो है 200 से 300 मिलियन स्पर्म को जो है इजैकुलेट करता है। अब सीधी सी बात है, अगर मैं एवरेज भी रखूँ, मान लो एक बार में 200 मिलियन स्पर्म को जो है इजैकुलेट कर रहा है कोई नॉर्मल ह्यूमन बीइंग, तो उसमें से जो 100 मिलियन स्पर्म होंगे ना वो एक्स क्रोमोसोम को कैरी करेंगे, और जो 100 मिलियन स्पर्म होंगे वो वाई क्रोमोसोम को कैरी करेंगे। तो जब फर्टिलाइजेशन का वक्त होता है सेक्स के बाद एम्पुलरी इस्थमस जंक्शन में, तो उस दौरान जो है जो स्पर्म होता है ना वो ओवम के साथ जो है फ्यूज़ करता है, ठीक है ना। तो उस दौरान जो है डिपेंड करता है कि कौन सा वाला स्पर्म जो है एग के साथ फ्यूज़ करेगा। अगर एक्स वाला जो है फ्यूज़ कर रहा है तो एक्स एक्स का कॉम्बिनेशन बनेगा, जिसका रिजल्ट आएगा कि फीमेल चाइल्ड जो है पैदा होगी। अगर वाई वाला जो स्पर्म है वो फ्यूज़ कर रहा है तो एक्स वाई का कॉम्बिनेशन बनेगा, जिसका रिजल्ट आएगा कि जो मेल चाइल्ड है ना वो बन, पैदा होगा। तो इस वीडियो का क्या सार निकल के आता है यार? इस वीडियो का यही सार निकल के आता है कि लड़का हो या लड़की, ये औरत पे डिपेंड नहीं करता, ये जो है मर्द पे डिपेंड करता है। तो बहुत सारे ऐसे बुद्धिजीवी लोग जो औरतों को अभी भी ब्लेम करते हैं कि लड़की पैदा होगी तो इसका मतलब औरत में ही कोई दोष है, तो उन लोगों को मैं बता देना चाहता हूँ कि एक्चुअली में ख़राबी किस में है।
तो इस वीडियो का शेयर होना बहुत ज़रूरी है एंड आई होप आप लोग इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करोगे। एंड uh, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।